Zomato food delivery versus Rapido food delivery, इन दोनों ही कंपनियों के बीच के कुछ मेजर डिफरेंस मैं आप लोगों को आज इस वीडियो में दिखाने और समझाने वाला हूं। दोस्तों, zomato और rapido आज दोनों ही कंपनियां बड़े लेवल पर काम कर रही है फूड डिलीवरी को लेकर, और इसी के साथ इसमें जो कुछ मेजर डिफरेंस है, सबसे बड़ा इसके अर्निंग को लेकर, दोनों ही कंपनी के अर्निंग के भी कुछ मैं आप लोगों को प्रूफ बताऊंगा, जिससे आप लोगों को क्लैरिटी हो जाएंगी कि आप लोगों को कौन से कंपनी में काम करना चाहिए। इसी के साथ इसके जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि दोनों ही कंपनियों का Joining Process, दोनों ही कंपनियों में लगने वाले डॉक्यूमेंट, Job Timing, इसी के साथ सबसे ज़रूरी Delivery Service, यानी कौन से कंपनी कौन सी डिलीवरी की जाती है और कौन से आप लोगों को करनी चाहिए। इसी के साथ यहाँ पर ड्रेस कोड कौन से कंपनी में किस तरह से होता है, डिलीवरी कंडीशन, क्योंकि देखिए अगर आप एक अच्छा अर्निंग करना चाहते हैं तो सभी कंपनियों में कुछ डिलीवरी को लेकर कंडीशन रखी जाती है, तो कंडीशन यहाँ पर कौन से कंपनी में किस तरह से दी जाती है। इसी के साथ यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट इसका Rate Card, Rate Card पे ही आपका अर्निंग डिपेंड होता है, तो तो Rate Card मैं आप लोगों को दोनों ही कंपनियों के यहाँ पर आज दिखाने वाला हूँ, और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसका अर्निंग, अर्निंग के भी प्रूफ मैं आप लोगों को इस वीडियो के लास्ट में दोनों ही कंपनी के बताऊंगा। तो सबसे पहले अगर बात करें इसके Joining Process की, तो दोनों ही कंपनी में Joining Process पर मैंने वैसे स्पेशल वीडियो बना रखे हैं, उसके लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अब Joining Process की अगर बात करें तो दोनों ही कंपनी की Joining Process में आप लोगों को कुछ डिफरेंस देखने के लिए मिलेंगे। वैसे अगर देखा जाए तो Joining Process दोनों ही कंपनी का पूरा ऑनलाइन है। आप लोगों को ज्वाइन करने के लिए कहीं पर भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे ही अपने मोबाइल से 10 मिनट से लेकर 15 मिनट में इसका Joining Process कंप्लीट कर सकते हो। बस अगर एक्टिवेशन की बात करें, यानी कि यहाँ पर आईडी आपका एक्टिव कौन से कंपनी में कितने दिनों में होता है, तो zomato की अगर बात करें तो अगर सारे डॉक्यूमेंट आपने सही तरीके से यहाँ पर फिल कर दिए हैं तो आपका जो आईडी है विद इन वन डे यहाँ पर एक्टिव हो जाता है। और अगर rapido के आईडी एक्टिवेशन की अगर बात करें तो यहाँ पर कभी-कभी यहाँ पर एक से दो दिन भी एक्टिवेशन के लिए लग सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर लगने वाले डॉक्यूमेंट की। डॉक्यूमेंट वैसे अगर देखा जाए तो दोनों ही कंपनियों में सेम रखे गए हैं, क्योंकि डॉक्यूमेंट में यहाँ पर आप लोगों को आधार कार्ड, पैन कार्ड और आपका बैंक पासबुक, ये दोनों ही कंपनियों में सेम है। लेकिन अब बात करते हैं इसी के साथ इसके व्हीकल की, तो व्हीकल पर कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि zomato में अगर आप व्हीकल से अगर आप ज्वाइन करते हो तो व्हीकल में आप यहाँ पर बाइक, स्कूटी या फिर ईवी बाइक या फिर आप साइकिल से भी ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन rapido की अगर बात करें तो rapido में आप अदर व्हीकल से ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन आप यहाँ पर साइकिल से ज्वाइन नहीं कर सकते। तो rapido में आपके पास अपना ड्राइविंग लाइसेंस होना ज़रूरी है, क्योंकि zomato में साइकिल का आइडिया बना सकते हो जिसके लिए ड्राइविंग लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है। अब ये हो गया यहाँ पर के डॉक्यूमेंट और व्हीकल की बात। अब इसी के साथ अगर बात करें इसके Job Timing की, तो Job Timing दोनों ही कंपनियों का अलग-अलग है।
वैसे दोनों ही कंपनियों में कोई फिक्स टाइमिंग नहीं दिया गया है, यानी आप लोगों को घबराने वाली बात नहीं कि आप लोगों को कहीं पर फिक्स टाइमिंग दिया जाएगा। दोनों ही कंपनी में आप अपने टाइमिंग के हिसाब से काम कर सकते हो। लेकिन अगर zomato की बात करें तो zomato में गिग्स Rate Card दिया गया है और गिग्स Rate Card में क्या होता है कि आप लोगों को आने वाले समय की गिग्स पहले ही बुक करके रखने होते हैं। यानी अगर आप कल काम करना चाहते हो या फिर आप सैटरडे और संडे काम करना चाहते हो तो इन दिनों के गिग्स आप लोगों को पहले बुक करके रखने हैं और जो टाइमिंग के गिग्स आपने बुक करके रखे हैं उस टाइमिंग में आप लोगों को काम करना ज़रूरी होता है। और जो भी गिग्स आपने जितने समय के बुक करके रखे हैं उतने समय के लिए आप लोगों को काम करना है। लेकिन अगर rapido के Job Timing की बात करें तो rapido में ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप जब भी फ्री हो या जब भी आपके पास समय हो आप उस टाइमिंग में यहाँ पर लॉगिन जाकर आप वर्किंग कर सकते हो और जब भी आपका काम करने का मन ना हो आप उस टाइम पे यहाँ पर ऑफलाइन जा सकते हो। तो Job Timing के बाद अब बात करें अगर इसके ड्रेस कोड की, तो zomato में आप लोगों को पता है कि यहाँ पर अगर आप वर्किंग करना चाहते हो तो zomato में इसके बैग और टी शर्ट के साथ आप लोगों को वर्किंग करना है। ये इसका एक ड्रेस कोड होता है। इसके सिवा अगर आप काम करते हो और जब भी इसकी सेल्फी आप लोगों को देनी पड़ती है और सेल्फी में अगर आपके पास zomato का बैग या फिर अगर आपने टी शर्ट नहीं पहनी हो तो इससे फिर क्या हो जाता है कि आपका ऑर्डर रेशो कम हो जाता है और फिर कंपनी की तरफ से भी अगर ये चीज़ बार बार अगर देखी जाए तो इससे आपका आईडी भी यहाँ पर डीएक्टिवेट करके दिया जाता है। लेकिन इसी के साथ अगर बात करें rapido के ड्रेस कोड की, तो rapido में ऐसा कोई भी ड्रेस कोड नहीं दिया गया है। आप जो भी चाहे उस ड्रेस पर या उस आप कपड़ों पर आप यहाँ पर वर्किंग कर सकते हो, इसमें वैसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं। अब इसी के साथ अगर बात करें Delivery Service की, तो Delivery Service बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है दोनों ही कंपनियों में। पहले बात करते हैं zomato की, तो zomato में Delivery Service यानी कि सिर्फ फूड Delivery Service यहाँ पर दी जाती है, इसके अलावा कोई और सर्विस यहाँ पर नहीं होती है। तो आप यहाँ पर कंटिन्यू फूड डिलीवरी अगर आप करना चाहते हो तो zomato एक बेस्ट ऑप्शन है। लेकिन अगर rapido के यहाँ पर Delivery Service की अगर बात करें तो rapido में यहाँ पर तीन तरह की सर्विस दी जाती है। सबसे पहला जो rapido जाना जाता है वो है बाइक टैक्सी को लेकर, यानी कि पहले बाइक टैक्सी की सर्विस यहाँ पर दी जाती है। दूसरी है यहाँ पर फूड डिलीवरी और तीसरी अभी जो यहाँ पर नई सर्विस शुरू हुई है वो है पार्सल डिलीवरी। इन तीनों ही सर्विस के Rate Card मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा, यानी अगर आप rapido में काम करते हो तो तीनों ही सर्विस में Rate Card कैसे मिलता है वो सारी चीज़ें डिटेल में आगे हम समझेंगे। तो अगर आप मिक्स सर्विस में काम करना चाहते हो, यानी अगर आपका मन करे कुछ देर फूड डिलीवरी करने के लिए, या फिर कभी बाइक टैक्सी में अगर आप काम करना चाहते हो, या फिर कभी आप लोगों को पार्सल डिलीवरी करनी है, तो उसके लिए rapido एक बेस्ट ऑप्शन है। अब बात करते हैं यहाँ पर के डिलीवरी कंडीशन की।
क्योंकि आप लोग जानते हो कि सभी कंपनियों में कुछ कंडीशन दी जाती है। अब पहले बात करते हैं zomato की। तो zomato में आप जब भी फूड डिलीवरी करते हो, फूड डिलीवरी की जो भी ऑर्डर आप लोगों को रिसीव होती है, यानी आपको आप लोगों को ऐप पर दिखाई देती है, तो ऑर्डर आने के बाद आप उस ऑर्डर को कैंसिल या रिजेक्ट नहीं कर सकते। अगर आपने कैंसिल कर भी दी तो आप एक से ज़्यादा ऑर्डर आप यहाँ पर कैंसिल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप ज़्यादा ऑर्डर कैंसिल कर लोगे तो इससे फिर आपका जो आईडी है उस आईडी पर भी प्रॉब्लम आ सकते हैं या फिर आने वाले ऑर्डर आप लोगों को कम मिल सकते हैं। अब इसी के साथ अगर बात करें कि rapido में डिलीवरी को लेकर क्या क्या कंडीशन दी गई है, तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर कोई कंडीशन ऐसी नहीं है। आप जितने चाहे उतने ऑर्डर आप यहाँ पर रिजेक्ट कर सकते हो, यानी कि आपको आपके ऐप पर कोई ऑर्डर आती है और अगर आप उस ऑर्डर को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते तो आप उसे रिजेक्ट कर सकते हो, इससे आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन एक चीज़ है, अगर आप मैक्सिमम पूरे दिन में अगर आप ऑर्डर रिजेक्ट ही करते बैठोगे तो इससे हो सकता है कि फिर आगे आपके आईडी पर कोई प्रॉब्लम हो या फिर आपको ऑर्डर का रेशियो कम देखने के लिए मिले। लेकिन ऐसी कोई कंडीशन rapido में नहीं दी गई है, आप जितने चाहे उतने ऑर्डर आप यहाँ पर रिजेक्ट कर सकते हो। अब इसी के साथ एक और पॉइंट है, वो है एरिया का। zomato में आप लोगों को एक फिक्स एरिया दिया जाता है, जिस एरिया में आप लोगों को जाकर आप लोगों को लॉगिन करना है और ऑर्डर डिलीवर करने हैं। लेकिन अगर rapido की बात करें तो rapido में आप ऑल ओवर सिटी के आप कहीं पर के भी ऑर्डर आप एक्सेप्ट और डिलीवर कर सकते हो। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पर बात करते हैं यहाँ पर का Rate Card. Rate Card आप लोगों को समझना जरूरी है क्योंकि Rate Card से ही जो आपका earning है वो यहाँ पर डिसाइड होता है। अब Rate Card में आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दोनों ही कंपनियों का बताऊंगा। Rapido का Rate Card जो है यहाँ पर अलग अलग सर्विस है, तो इसका जो Rate Card है वो दो से तीन तरह के Rate Card है। और zomato में एक ही सर्विस फूड डिलीवरी की दी जाती है, इसलिए zomato का एक ही Rate Card है। तो मैं आप लोगों को पहले zomato का Rate Card दिखा देता हूँ। तो zomato में अगर मिनिमम बेस फेयर की अगर बात करें, नहीं आप लोगों को मिनिमम एक ऑर्डर पे कितना पैसा दिया जाता है, तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पर आप साइकिल आईडी पर भी काम कर सकते हो और दूसरा आप बाइक या स्कूटी से। तो अगर आप यहाँ पर साइकिल आईडी पर काम करते हो तो साइकिल आईडी वालों के लिए मिनिमम बीस रुपये एक ऑर्डर के दिए जाते हैं। अब ये जो ऑर्डर होती है ये मिनिमम 100 मीटर से लेकर आप लोगों को 2 किलोमीटर या 3 किलोमीटर तक की मिल सकती है साइकिल आईडी वालों के लिए। अब यहीं पर अगर बाइक आईडी की अगर बात करें तो बाइक आईडी पर आप लोगों को मिनिमम बीस रुपए से लेकर तीस रुपए एक ऑर्डर के दिए जाते हैं। अब यहाँ पर के इंसेंटिव स्लैब की अगर बात करें तो पहले zomato में टारगेट पे वाला Rate Card होता था जिसमें इंसेंटिव स्लैब अलग था, लेकिन अभी यहाँ पर गिग्स Rate Card आ चुका है। तो गिग्स Rate Card में जो इंसेंटिव स्लैब है, यानी कि जो भी आप गिग्स बुक करते हो वो हिसाब से उस गिग्स में आप जो ऑर्डर डिलीवर करते हो उस हिसाब से आप लोगों को यहाँ पर Rate Card यानी कि इंसेंटिव दिया जाता है। तो पहला आप यहाँ पर स्लैब देख पा रहे हो, इसमें अगर आप गिग्स टारगेट दो बुक कर लेते हो और इसमें अगर आप आठ ऑर्डर कंप्लीट कर लेते हो तो एक सौ पच्चीस रुपये आप लोगों को इंसेंटिव यहाँ पर अलग से दिया जाता है।
इसी के साथ अगर आप गिग्स टारगेट छः बुक कर लेते हो और इसमें अगर आप पंद्रह ऑर्डर डिलीवर करते हो तो यहाँ पर आप लोगों को दो सौ रुपये एक्स्ट्रा इंसेंटिव मिलता है। और इसी के साथ अगर आप यहाँ पर छः गिग्स टारगेट बुक करते हो और पंद्रह ऑर्डर अगर आप डिलीवर कर देते हो तो यहाँ पर आप लोगों को ढाई सौ रुपये तक का इंसेंटिव मिलता है। और अगर आप यहाँ पर सैटरडे और संडे अगर आप यहाँ पर काम करते हो तो सैटरडे और संडे यहाँ पर जो इंसेंटिव है वो आप लोगों को यहाँ पर तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये तक मिल सकता है। और फूड डिलीवरी में एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पर सैटरडे और संडे जो अर्निंग है वो ज़्यादा होता है अदर दिनों के मुकाबले। अब बात करते हैं Rapido में जो दो से तीन सर्विस है, यानी कि बाइक टैक्सी, फूड डिलीवरी और सी टू सी यानी कि पार्सल डिलीवरी। तो सबसे पहले देख लेते हैं Rapido में फूड डिलीवरी अगर आप करते हो तो इस पर किस तरह से Rate Card दिया जाता है। तो यहाँ पर जो बेस फेयर है वो तेरह रुपये है और मिनिमम फेयर जो है वो तीस रुपये। ऑर्डर का अगर डिस्टेंस अगर देखा जाए तो वही तीन से चार किलोमीटर के बीच का होता है। अब यहाँ पर आप जैसे कि नीचे देख पा रहे हो, यहाँ पर जो किलोमीटर के हिसाब से जो पैसा दिया जाता है वो काफ़ी अच्छा दिया जा रहा है। पहला जो आप लोगों को यानी पाँच किलोमीटर तक की अगर आपकी ऑर्डर है तो सात रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा और पाँच किलोमीटर के ऊपर अगर आपका रनिंग हो जाता है तो इसमें नौ रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा दिया जाता है। वेटिंग फेयर यानी कि अगर आप लोगों को होटल पे जाके पाँच मिनट के ऊपर अगर ऑर्डर के लिए वेट करना पड़ता है तो उसके लिए आप लोगों को एक मिनट के हिसाब से एक रुपये यहाँ पर अलग से मिलता है। फूड डिलीवरी में यानी कि आप लोग अगर zomato में भी काम करते हो तो zomato में भी आप लोगों को वेटिंग टाइम इसी तरह से दिया जाता है। अब यहाँ पर पिकअप के लिए आप जैसे कि देख पा रहे हो, अगर आपके ऑर्डर यानी कि अगर आपको ऑर्डर पिक करने के लिए दो किलोमीटर के ऊपर अगर जाना पड़ रहा है तो चार रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से आप लोगों को अलग पैसा यहाँ पर दिया जाता है। अब ये तो हो गया यहाँ पर डिलीवरी पर यानी कि फूड डिलीवरी पर मिलने वाला इंसेंटिव। अब इसी के साथ यहाँ पर आप लोगों को अगर सी टू सी यानी कि अगर आप यहाँ पर पार्सल डिलीवरी करते हो, यहाँ पर मिनिमम जो बेस फेयर है वो पंद्रह रुपये है और मिनिमम फेयर यानी कि एक ऑर्डर पर मिनिमम आप लोगों को पैंतालीस रुपये दिए जाते हैं। अब इसी के साथ यहाँ पर पर किलोमीटर के हिसाब से जैसे कि आप नीचे देख पा रहे हो, आठ किलोमीटर के अंदर की अगर आपकी कोई राइड होती है तो यहाँ पर आप लोगों को दस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलेगा। और अगर आप आठ किलोमीटर के ऊपर आपका रनिंग हो जाता है तो चौदह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा यहाँ पर दिया जा रहा है। अब इसमें प्लेटफॉर्म चार्ज भी होता है। अगर आप यहाँ पर Rapido में आप बाइक टैक्सी या फिर आप पार्सल डिलीवरी करते हो तो इसमें आपसे प्लेटफॉर्म चार्ज लिया जाता है, यानी जो भी आप अर्निंग करते हो उस अर्निंग से बीस परसेंट यहाँ पर Rapido अपना प्लेटफॉर्म चार्ज कट कर लेता है। अब इसी के साथ अगर आप यहाँ पर बाइक टैक्सी में काम करते हो तो सेम वही है, आप लोगों को मिनिमम एक राइड पर मिनिमम एक ऑर्डर पे तीस रुपये मिलते हैं। और यहाँ पर आप लोग अगर पाँच किलोमीटर के ऊपर का आपका रनिंग होता है तो सात रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलता है। और अगर आपका रनिंग पाँच किलोमीटर के ऊपर हो जाता है तो नौ रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा दिया जाता है। और दो किलोमीटर के ऊपर अगर आपको पिक करने के लिए जाना पड़ रहा है तो चार रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से अलग से पैसा दिया जाएगा।
तो दोस्तों इस तरह से दोनों ही कंपनियों का जो Rate Card है वो मैंने आप लोगों को यहाँ पर दिखा दिया। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पर, जो कि यहाँ पर का अर्निंग। अर्निंग के मैं आप लोगों को दोनों ही कंपनियों के प्रूफ दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि zomato में यहाँ पर डिलीवरी पार्टनर डेली कितना अर्निंग करते हैं। तो zomato का अर्निंग आप जैसे कि देख पा रहे हैं, पहला अर्निंग है एक हज़ार सतहत्तर रुपये का, दूसरा अर्निंग है नौ सौ बावन रुपये का, फिर एक अर्निंग है तेरह सौ सैंतीस रुपये का। अब ये एक एक दिन की अर्निंग है जो कि zomato delivery boy करते हैं। आप देख लेते हैं कि यहाँ पर rapido में डिलीवरी पार्टनर डेली मिनिमम और मैक्सिमम कितना अर्निंग कर रहे हैं। तो ये पहला एक अर्निंग है जो कि है सात सौ अस्सी रुपये का, फिर है नौ सौ चालीस रुपये का और एक है नौ सौ बयासी रुपये का। तो अगर देखा जाए तो दोनों ही कंपनियों के अर्निंग में वैसे कई सारे डिफरेंस आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन आप किसी भी कंपनी में काम करो, मैं आप लोगों को एक यहाँ पर एडवाइस देना चाहता हूँ, आप चाहे rapido में काम करो या फिर zomato में या फिर आप किसी भी कंपनी में काम करो, अगर आप एक अच्छा अर्निंग करना चाहते हो तो इसके लिए दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। सबसे पहला है आपका सिटी, आप किस सिटी में काम कर रहे हो और उस सिटी में कंपनी का जो कस्टमर बेस है वो कितना बड़ा है। और दूसरा होता है आपका वर्किंग, आप कितने देर के लिए यहाँ पर काम कर रहे हो। तो अगर आप इन दोनों चीज़ों पर ध्यान रखते हो तो आप किसी भी कंपनी में एक अच्छा अर्निंग कर सकते हो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर आप किसी और कंपनी के बारे में जानकारी पाना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए, thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में।